आज 22 अगस्त को SIDDHARTHMISHRAvsUPSC मामले में Delhi high court ने अपना निर्णय सुना दिया है तथा Delhi high court ने इस पिटीशन को डिसमिस कर दिया। Delhi high court में किए गए बहस का एक शॉर्ट समरी कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले नरेश कौशिक जी ने कहा कि केट के ऑर्डर में हमारे आर्गुमेंट्स को रिकॉर्ड नहीं किया गया है। उसके बाद जज ने सीसेट का सिलेबस पढ़ा तथा जज द्वारा साकेत जैन को कहा गया कि जो आर्गुमेंट्स आप केट के बारे में दे रहे हैं वह केट का केवल ओनली प्रीफेस है। और फिर जज ने कहा कि पाँच लाख से छह लाख लोग इस एग्जाम में बैठे थे, तो फिर केवल पंद्रह पिटीशन ही क्यों आए और क्या केवल पंद्रह पिटिशनर्स के कारण ही एक कमेटी बना दी जाए। वहीं साकेत जैन ने कहा कि लगभग सोलह हजार लोगों ने रिप्रेजेंटेशंस यूपीएससी को दिया था। तो फिर जज ने पूछा कि आप इतना एश्योर कैसे हो सकते हैं कि जो रिप्रेजेंटेशंस यूपीएससी को भेजे गए थे वह टेंथ के सिलेबस वायलेशन के आधार पर ही भेजे गए थे। फिर पूछा गया क्या यह रिप्रेजेंटेशंस कब फाइल किए गए थे, तो साकेत जैन ने जवाब दिया कि एग्जाम के तुरंत बाद एक विंडो फ्रेम दिया गया था, उसे में यह रिप्रेजेंटेशंस दायर किए गए। फिर जज ने सीसेट के क्वेश्चंस देखे और उन्होंने कहा ये तो एनालिटिकल मैथ का है और इसे टेंथ लेवल का स्टूडेंट तो सॉल्व कर सकता है। और इसके जवाब में साकेत जैन ने रामानुजन के कंसेप्ट से इस आर्गुमेंट को प्रस्तुत किया कि क्या एक अभ्यर्थी जो जनरल एबिलिटी रखता है एनालिटिकल का वह रामानुजन के समकक्ष हो सकता है, क्योंकि रामानुजन जो मैथ सॉल्व कर रहे थे वह एनालिटिकल एबिलिटी के द्वारा ही सॉल्व कर रहे थे। फिर जज ने कहा prescribes tenth and include twelfth class syllabus, not difference, tell me one thing. UPSC का एग्जाम लिखने वाला एक ग्रेजुएट हिस्ट्री का लड़का भी हो सकता है और पीएचडी हिस्ट्री में किया हुआ लड़का भी हो सकता है, तो क्या दोनों इक्वल हैं? फिर इसका जवाब साकेत जैन ने आर्टिकल 14 के वायलेशन के आधार पर दिया कि treat unequal equal is violation of article 14। फिर जज ने कहा show me twelfth class questions और उसके बाद कहा why can't they ask IIT questions. उसके बाद साकेत जैन ने रिजर्वेशन का मुद्दा उठाया और कहा कि सीसेट के पेपर में रिजर्वेशन मिलता नहीं है और जब वो सीसेट ही क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो फिर रिजर्वेशन का लाभ भी उन्हें नहीं मिल पाता है। उसके बाद जज ने पूछा कि इन पंद्रह पेटिशनर्स में कितने इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के लड़के हैं और इसका जवाब साकेत जैन के पास नहीं था, इसीलिए थर्टी मिनट का एक ब्रेक दिया गया। तीस मिनट के बाद कोर्ट की कार्रवाई पुनः शुरू की गई तथा साकेत जैन को उस समय जितने भी आंकड़े प्राप्त हो सके उन्होंने कहा कि लगभग सात लोग जो है स्टेटिक्स बैकग्राउंड के हैं, जैसे इंजीनियरिंग, मैथ बैकग्राउंड तथा कॉमर्स बैकग्राउंड आदि। फिर साकेत जैन ने कहा कि एक आंकड़े को वेरीफाई कर लेना चाहिए जिसमें यूपीएससी ने कहा है कि इस बार का सीसेट का एग्जाम में ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड को भी लाभ हुआ है, तो उस आंकड़े को प्रस्तुत करने की मांग की गई, लेकिन इस पर कोर्ट सहमत नहीं हुई। फिर जज ने पूछा कि जितने भी पिटिशनर्स हैं वे पिछले सीसेट एग्ज़ाम में कितनी बार क्वालिफाई कर चुके हैं। फिर साकेत जैन ने कहा कि ये आंकड़े अभी उपलब्ध नहीं है। पाँच मिनट की मोहलत मांगी गई कोर्ट से, लेकिन कोर्ट ने नहीं दिया। फिर साकेत जैन ने कहा कि अगर सिलेबस से नहीं पूछा जाता है तो यूपीएससी अगले साल में कुछ भी और भी पूछ सकती है। और उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने अपना फाइनल निर्णय सुना दिया। उसमें कहा गया कि जो सात पेटिशनर्स हैं वे जो है स्टेटिक बैकग्राउंड के हैं, जिसका सीधा अर्थ है कि वे सारे पंद्रह पेटिशनर्स ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड के नहीं हैं और इसीलिए यह पिटीशन एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता है। वहीं सुप्रीम कोर्ट के एक निर्णय को भी कोर्ट किया गया, जिसमें कहा गया कि इस तरह के कंपटीशन सिलेक्शन में कोर्ट इंटरफेयर नहीं करेगी और इस तरह से या कोर्ट इस पिटीशन में किसी तरह का मेरिट नहीं पाती है, इसीलिए इस पिटीशन को डिसमिस किया जाता है। धन्यवाद।